पाठ बारह, मधुमक्खियों का जीवन। दुनिया भर में कीट पतंगों की कितनी जातियाँ हैं? उनमें मधुमक्खियों के शरीर का ढांचा पंख रहित होता है। बहुत बाद में पंखों वाली जातियाँ अस्तित्व में आईं। विश्व में इनकी मुख्यतः चार जातियाँ हैं। इनमें दो जातियाँ छोटी मक्खी की है, जो एपिस फ्लोरिया व एपिस डॉर्सेटा के नाम से जानी जाती हैं। ये भारत, मलाया, श्रीलंका, म्यांमार तथा चीन आदि देशों के जंगली व पर्वतीय इलाकों में पाई जाती हैं। ये आकार में छोटी होती हैं तथा खुली जगहों पर छत्ता बनाती हैं। एपिस डॉर्सेटा बेहद जहरीली किस्म की है और कई बार मनुष्य के लिए जानलेवा सिद्ध होती है। इनमें पुतिका, पिंगल जाति, पीली किस्म, मधुमक्खियाँ विषैले फूलों से भी मधु संचय करती हैं। दो अन्य जातियाँ, एपिस सरेना और एपिस मोलिफेरा हैं। एपिस सरेना भारतीय किस्म की है तथा मैदानी इलाकों में रहना पसंद करती हैं। भारत के अलावा ये मलाया और मेडागास्कर में रहती हैं। ये अपना छत्ता गुफाओं, दीवारों, घरों और वृक्षों आदि पर बनाती हैं। एपिस मैलीफेरा दक्षिण एशिया में पाई जाने वाली दो तरह की मक्खियों का मिला जुला नाम है। उन्हें एक ही जाति की संतान माना जाता है। यह जाति तमाम दुनिया में फैली हुई है। मधुमक्खियों की तीन किस्में हैं, जो मादा रानी मक्खी, मादा कामगर मक्खी व नर मक्खी के नाम से जानी जाती हैं। सबसे महत्वपूर्ण स्थान मादा रानी मक्खी का है। उसकी आयु चार पाँच वर्ष होती है। वह आयु भर अंडे देने का काम करती है। रानी मक्खी एक मिनट में कई व दिन भर में कई हज़ार अंडे देने में सक्षम होती है। अंडे सेने वाले तथा ना सेने वाले दो तरह के होते हैं। ना सेने वाले अंडे छत्ते के छेदों को बढ़ाने में सहायक होते हैं, जबकि सेने वाले अंडे से मक्खियाँ पैदा होती हैं। अंडे में से जो बच्चे निकलते हैं, उनमें कई रानियाँ भी होती हैं। बड़ी रानी उन्हें मारने का यत्न भी करती है ताकि ये उसकी बराबरी ना कर सके। किंतु कामगर मक्खियाँ इन कुंवारी रानी मक्खियों को बड़ी सेवा करते हैं और इन्हें पौष्टिक भोजन उपलब्ध करवाती हैं। कुंवारी रानी मक्खी युवावस्था में छत्ते से बाहर निकलकर एक विशेष आवाज़ निकालती है। अन्य कुंवारी रानी मक्खियाँ भी बाहर आ जाती हैं। तब इनकी आपस में लड़ाई होती है, जो जीतती है वही जीवित रहती है। छत्ते में सबसे अधिक संख्या मादा कामगर मजदूर मक्खियों की होती है। ये अंडे नहीं देती। छत्ते का तमाम कार्य इन्हीं के जिम्मे होता है। एक छत्ते में ये कई हजार होती हैं। छत्ता बनाने के बाद शहद एकत्र करने के अलावा ये रानी मक्खी की ज़रूरतों का ध्यान रखती हैं। उसे साफ़ करती हैं, उसकी मालिश करती हैं और बढ़िया से बढ़िया खाना मुहैया करवाती हैं।
अंडे से बच्चे निकलने पर मजदूर मक्खियाँ बड़ी तत्परता से उनकी देखभाल करती हैं तथा दुनिया का सामना करने लायक होने तक उनकी देखभाल करती हैं। नित्य प्रति से मक्खियाँ एक निश्चित समय तक फलों, फूलों का रस एवं पराग एकत्र करती हैं। मात्र पाँच ग्राम शहद एकत्र करने के लिए मक्खियों को पचास लाख फूलों का रस चूसना पड़ता है। रानी मक्खी बच्चे बड़े हो जाने पर अन्य मक्खियों के साथ लेकर नई जगह की तलाश में उड़ चलती है तथा ये सभी किसी पेड़, दीवार अथवा गुफा के मुहाने पर बैठ जाती हैं। मजदूर मक्खियाँ नया छत्ता बनाने में व्यस्त हो जाती हैं। मधुमक्खियाँ आकार में जितनी छोटी होती हैं, मजदूर मक्खियाँ उतनी ही समझदार मालूम पड़ती हैं। बच्चों के पालने पोसने हेतु जो छत्ता ये बनाती हैं, वह बेहद खूबसूरत होने के साथ ही अनोखा होता है। अचरज में डालने वाले या चमत्कारिक एवं कलात्मक छत्ता बहुत ही सुरक्षित स्थान पर फूलों की क्यारी अथवा हरियाली से आसपास बनाया जाता है। प्रत्येक छत्ते में कई कोष्ठ होते हैं और हर कोष्ठ में छह कोने बने होते हैं। इन कोष्ठों में भारी भरकम शहद तो सुरक्षित रहता ही है, साथ ही ये मक्खियों के अंडे बच्चों आदि हेतु भी बढ़िया आश्रय स्थल है। छत्तों में तीनों तरह की मक्खियों के रहने की व्यवस्था भी अलग अलग होती है। ये अचरज की ही बात है कि छत्ते के तापमान को घटाने बढ़ाने से लेकर फूलों का रस निकालना व पानी एकत्र करना उन्हीं के जिम्मे है। कामगर मक्खियाँ खेतों, वनों और जंगलों से अनेकानेक फूलों का रस अपने पेट में एकत्र करती हैं। ये जब मुँह से लंबी लंबी नली को फूलों में गड़ाकर रस व पराग को चूसकर ऐसा करती हैं, मक्खियों के पेट में यह रस अनेक प्रकार के रूपांतरित होकर शहद व मोम का रूप धारण करता है। इसके बनने में मधुमक्खियों के शरीर की भीतरी लवण क्रिया बेहद सहायक होती है। शहद वस्तुतः मकरंद पुष्परस है, जो मक्खियों की लार द्वारा फलों की चीनी में परिवर्तित होता है। मक्खियाँ इसे अपने ही मोम द्वारा बनाए गए छत्तों में जमा करती हैं। शहद आठ प्रकार का होता है। विभिन्न फूलों, पेड़ों एवं जंगलों के बाद एवं जंगलों के भेद से इसके गुणों एवं स्वाद में थोड़ा बहुत अंतर अवश्य होता है। धतूरे के आस पास वाला शहद विषाक्त होता है। नीम के पेड़ का शहद कुछ बकबका पर उत्तम होता है। सरसों, तुलसी और अन्य औषधीय पेड़ पौधों से प्राप्त शहद भी श्रेष्ठ होता है। यह सफ़ेद, गाढ़ा पीला, प्रगाढ़ लालमिया युक्त, भूरा अंबर व काले रंगों से पाया जाता है। इसमें अस्सी प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। इसी कारण आयुर्वेद ने इसे अमृत की संज्ञा दी है। शुद्ध शहद में प्रायः एक समान रासायनिक अंश प्रतिशतता होती है। इसमें तीन प्रकार की शर्कराएँ पाई जाती हैं, जो क्रमशः फूलों की, अंगूर की व गन्ने की शर्करा के नाम से जानी जाती है। इन तीन शर्कराओं में अंगूरी शर्करा सीधे रक्त में मिलने वाली है। शर्करा के अतिरिक्त शहद में अम्ल, प्रोटीन, लौह, तांबा, manganese, potassium, sodium, phosphorus, calcium, maltose, chlorophyll, iodine, carotene, amino acid तथा vitamin A, B six, B two और सी पाए जाते हैं। शहद में बयालीस प्रतिशत विशुद्ध ग्लूकोज रहता है। मिठास की इस अधिकता के कारण शहद में विषाक्त जीव ज़िंदा नहीं रह पाते। अमेरिका के प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर स्टुअर्ट वेंट ने लंबे अनुसंधान के बाद यह पाया कि घातक रोगों के रोगाणु शहद में रखने के बाद दो से पाँच दिन के अंदर नष्ट हो गए। संभवतः इसी कारण प्राचीन काल में लोग शहद से घावों की पट्टी करते थे। शहद तमाम खाद्य पदार्थों में उत्कृष्ट एवं गुणकारी है। तरल पदार्थों में इससे अधिक शुद्ध व मीठी चीज़ संसार में दूसरी नहीं है। यह गन्ने की चीनी से अधिक मीठा होता है। एक किलो शहद में सवा तीन हज़ार कैलोरी होती है, जबकि गाय के एक लीटर दूध में छः सौ दो, एक किलो सेब में चार सौ दस, एक पौंड शहद में स्थिर अंडों से अधिक शक्ति होती है। यह स्वतः पचा हुआ भोजन है, इसलिए इसे पचाने के लिए शरीर को थोड़ी सी भी मेहनत नहीं करनी पड़ती। जीभ पर रखते ही वह रक्त में के साथ घुलना शुरू हो जाता है।